दोस्तों आज का वीडियो में हम लोग बात करेंगे Poco X3 और Poco X3 Pro के बारे में। देखिए दोस्तों, ये एक मोबाइल है और ये आया है हमारे पास पार्सल, लेकिन ये जो है नज़दीक से आया है, लगभग 200 से 250 किलोमीटर, 250 किलोमीटर दूर बस से आया है। तो इसीलिए इसमें कुछ एड्रेस नहीं लिखा हुआ है, खाली मेरा मोबाइल दुकान का नाम है और वासुदेवपुर मेरा जो जगह का नाम है। अगर आप लोग हमारे पास से मोबाइल रिपेयर करवाए हो तो आपको पता ही होगा, ये मेरा मोबाइल नंबर है। और इसको मैं ओपन करता हूं और इसमें प्रॉब्लम है कि मैंने इसको CPU revolve करके भेज दिया था और कुछ दिन चलने के बाद ये बंद हो गया। तो मैंने आपको बताया भी था कि कैसे इसको ऑन करना है, तो मैं आज इसको आपको दिखाऊंगा कि बिना CPU revolve करे अगर आपका मोबाइल सच लो डेड हो गया है, मतलब आप रिवॉल्विंग करके हमारे पास से लिए थे या तो कोई भी रिपेयरिंग शॉप से आपने रिवॉल्व करके लिया था और कुछ दिन के बाद आप अगर मोबाइल डेड हो गया तो आप इसको कैसे जो है बिना CPU revolve करे ऑन कर सकते हो, ये मैं आपको तरीका बताऊंगा। तो देखिए ये है Poco X3 और अगर आपको पता नहीं है मैं बता देता हूं कि Poco X3 में बैटरी मॉडल जो है BN61 होता है और Poco X3 Pro में BN57 होता है। तो इसको हम खोलते हैं और आपको बताते हैं कि क्या करने से Poco X3 Pro जो है ऑन होगा, क्योंकि एक्चुअली में इसको CPU revolve करना पड़ता है और हमने जो है इसका CPU revolve करके भेजा था और फिर से डेड हो गया ये, कुछ दिन चलने के बाद फिर से डेड हो गया। तो मैं इसको ऑन कर लेता हूँ, सॉरी मैं इसको खोल लेता हूँ और खोल के आपको दिखाता हूँ कि कैसे ऑन करना है। ठीक है, तो वीडियो में आखिरी तक बने रहें। अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हो तो वीडियो को एक लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, क्योंकि ऐसे ही मोबाइल के बारे में अच्छा अच्छा वीडियो तो आपको मिलेगा ही मिलेगा। और एक बात, अगर आप भी अपना मोबाइल रिपेयर करना चाहते हो हमारे पास, तो डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, उधर से मुझे कॉल कर लो और मेरा एड्रेस ले लो। मैं उड़ीसा से हूँ, आप ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी हो, आप अपना मोबाइल को बाई कोरियर भेज के रिपेयर करा सकते हो। देखिए मैं आपको अभी तक मोबाइल ऑन करके नहीं दिखाया, मैं आपको दिखाता हूँ एक बार, खाली स्क्रू खोल लेता हूँ, बाद में आपको दिखाता हूँ क्योंकि ये डेड है। मैं एक बार कोशिश करता हूँ क्या ऑन हो जाता है। ऑन तो नहीं हो रहा था, भाई का बोलने का मतलब है कि मोबाइल ऑन नहीं हो रहा है। देखिए मैं पावर बटन प्रेस करके रख रहा हूँ, देखते हैं चार्जिंग लगा के भी देखते हैं कि चार्ज होता है क्या नहीं। देखिए मैं इधर आपको चार्जिंग लगा के भी दिखा रहा हूँ, देखिए चार्ज नहीं हो रहा है। अगर इधर एक मैं Poco X3 की बात करूँ, देखिए इसमें चार्ज नहीं हो रहा है और इसमें अगर मैं लगाता हूँ तो देखिए ये चार्ज हो रहा है और देखिए ये चार्ज होना स्टार्ट हो गया, पोको लोगो आ गया, चार्जिंग लोगो भी आ जाएगा थोड़ा देर के बाद। देखिए चार्जिंग लोगो आ गया, देखिए इसमें तो आ रहा है चार्जिंग लोगो, लेकिन इसमें नहीं आ रहा है। तो मैं इसको रख देता हूँ और इसको लगाता हूँ, थोड़ा देर लगा के देखते हैं कि इसमें चार्जिंग लोगो आता है क्या या तो चार्ज होता है क्या। मुझे जितना पता है ये चार्ज नहीं होगा, क्योंकि इसी के लिए ही वो भाई जो है हमारे पास भेजा है। देखिए इसमें नोटिफिकेशन लाइट भी ब्लिंक नहीं कर रहा है, कुछ नहीं हो रहा है। तो हम इसको खोल लेते हैं और इसको थोड़ा सा वार्म करते हैं। जैसे मैं बताया था आपको कि क्या करना है, मैं दिखाऊंगा। तो आप भी अगर आप किसी भी रिपेयरिंग शॉप से अपना मोबाइल रिवॉल्व किए थे और आपका मोबाइल फिर से दोबारा डेड हो गया है तो आप उसको कैसे जो है ऑन कर सकते हो वो मैं बता रहा हूँ। पहले देख लीजिए, आपको कुछ नहीं करना है। Poco X3 हो और Poco X3 Pro हो, कोई दिक्कत नहीं। इसको साइड में रख देता हूँ और इसका कैमरा पहले मैं खोल लेता हूँ और इसको कैमरा जो है खोल लेता हूँ मैं। और मैंने खोल लिया है, देख सकते हो। और मैं पूरा सब कैमरा खोल देता हूँ क्योंकि हीट लगने से कैमरा ख़राब होने का चांसेस रहता है। उसके बाद हम ये फेस के ऊपर प्रोटेक्शन देंगे, ऐसे करके प्रोटेक्शन दे देना है। और उसके बाद आपको ब्लोअर में 340 डिग्री या तो 340 से 50 डिग्री के अंदर आपको इसको रख के थोड़ा सा वार्म करना है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, थोड़ा सा ओनली इसको गर्म करना है, दूसरा आपको कुछ भी करने का ज़रूरत नहीं है, वो आराम से ये जो है ऑन हो जाएगा। मैं आपको दिखा भी देता हूँ क्योंकि ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ रहा है, CPU revolve करने के बाद बहुत ज़्यादा आ रहा है। अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हो तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, क्योंकि ऐसे ही मोबाइल के बारे में अच्छा अच्छा वीडियो आपको इस चैनल में हमेशा मिलता रहेगा। तो थोड़ा सा इसको वार्म करना है और आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो देखिए ये हो गया और ज़्यादा कुछ नहीं करना है, उतना ही करना है और इसको ठंडा होने देना है। और मैं एक दूसरा मदरबोर्ड में इसको बैटरी में लगाऊंगा, क्योंकि ये चार्ज होगा नहीं होगा मुझे नहीं पता। और मैं दूसरा में लगाऊंगा जिसमें कि ये मोबाइल डायरेक्टली ऑन हो जाए। बैटरी जिसका चार्ज है, इसका बैटरी चार्ज है, तो इसमें मैं लगाऊंगा और इसको लगा के मैं इसको ऑन करूंगा, क्योंकि ये पूरा गर्म है, थोड़ा सा ठंडा होने के लिए इसको अभी इसको हम लगाते हैं इसमें और इसको ऑन करके देखते हैं क्या ये ऑन होता है कि नहीं। ठीक है, जितना पता है ऑन हो जाता है। अगर इसके बाद भी ऑन नहीं होता है तब आपको CPU revolve करना पड़ेगा। तो देखते हैं ऑन होता है कि नहीं। फिलहाल तो ऑन नहीं हो रहा है, हम देखेंगे और एक बार देखेंगे इसको ऑन करके कि ऑन होता है कि नहीं। एक बार चार्ज लगा के देखेंगे कि चार्ज हो रहा है कि नहीं हो रहा है।
चार्ज तो नहीं ले रहा है, तो देखते हैं, क्योंकि ये CPU revolve के बाद ऐसा प्रॉब्लम आता है तो आप इसको ऐसे एक बार ट्राई करके देख सकते हो कि थोड़ा सा गर्म करने के बाद अगर ऑन हो गया तब तो ठीक है, और थोड़ा सा हम इसको गर्म करेंगे क्योंकि हो सके कि उसका बॉल जो है ठीक से लगा नहीं है, तो इसको और थोड़ा सा गर्म करके देखेंगे, अगर हो गया तो ठीक है, नहीं तो इसको फिर से रिवॉल्व करना पड़ेगा। तो आप इसको एक बार ऐसे करके ट्राई कर सकते हो, और अगर नहीं हुआ तो आप इसको CPU revolve करना पड़ेगा और दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है, इसको फिर से रिवॉल्व करना पड़ेगा। ठीक है, तो आप और एक बार हम लोग इसको हल्का सा वार्म करके देखते हैं कि क्या होता है क्या नहीं। तो इसको थोड़ा सा ओके, ज़्यादा गर्म नहीं करना है क्योंकि अगर ज़्यादा गर्म करते हो तो CPU IC dead होने का चांसेस रहता है। तो मैं इसको निकाल देता हूँ। तो वीडियो लंबा होने से कोई दिक्कत नहीं, आप लोग थोड़ा इंतज़ार कर लेना। और हम देखेंगे उसी का बॉडी में लगा के देखेंगे कि ये जो है ऑन हुआ कि नहीं, क्योंकि बहुत गर्म हो जाता है तुरंत, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको ठंडा होने में। हम इसमें पहले लगा के देखेंगे, बाद में उसको उसमें लगा के देखेंगे कि ऑन होता है कि नहीं, या तो चार्ज होता है कि नहीं। लगभग थोड़ा ट्राई करेंगे इसमें भी, क्योंकि ये Poco X3 का है और वो Poco X3 Pro का है। देखते हैं, फिलहाल इसमें तो ऑन नहीं हो रहा है। हम इसमें चार्जिंग लगा के देखते हैं। देखिए इधर नोटिफिकेशन लाइट ब्लिंकिंग होना स्टार्ट हो चुका है, आपको दिख रहा होगा। ठीक है दोस्तों, इधर आपको दिख रहा होगा, देखिए इधर, देखिए ये जगह में।
दिख रहा है भाई नोटिफिकेशन लाइट ब्लिंक हो रहा है, मतलब चार्ज होना स्टार्ट हो गया। मैं दूसरा में लगा के देखते हैं कि ऑन होता है कि नहीं। लगभग ऑन हो जाएगा, हो जाना चाहिए क्योंकि CPU लग चुका है प्रॉपर। मैं इसमें लगा देता हूँ और इसको लगा के ऑन करते हैं, देखते हैं ऑन होता है कि नहीं, क्योंकि ये वाला जो बैटरी है देखिए ऑन हो चुका है आपका सामने। मैं आपको बताया था कि ये ऑन हो जाएगा। तो रिजल्ट आपका सामने है और मैं इसका सब कुछ लगा के देखता हूँ कि कैमरा फैमरा वर्क करता है कि नहीं। एक मिनट, मैं इसमें कैमरा लगा देता हूँ और कैमरा लगा के ऑन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि ये जो है काम करता है कि नहीं, कैमरा काम करता है कि नहीं। मुझे पता नहीं है इसका पासवर्ड अगर होगा तो क्या पासवर्ड होगा, तब भी हम कोशिश तो करके देखेंगे कि ऑन होता है कि नहीं। और मैं इसको लगा देता हूँ इसमें और ऑन करेंगे। अभी फ़िलहाल देखिए मैं इसको ऑन कर रहा हूँ, कैमरा हमने लगा दिया है और हम लोग देखेंगे कि मोबाइल ऑन होता है कि नहीं, पूरा ऑन होता है कि नहीं। तो वीडियो में आखिरी तक बने रहिए। अगर आप भी अपना मोबाइल को बनाना चाहते हैं तो हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में नंबर है, आप उस नंबर से कॉल करके मेरा एड्रेस लेके अपना मोबाइल को भेज सकते हो। देखिए दोस्तों मोबाइल ऑन हो गया। चार्जिंग करके भी आपको दिखाऊंगा कि चार्ज हो रहा है कि नहीं। उसी चार्जर में, जो चार्जर में मैंने चार्ज किया था। तो थोड़ा सा टाइम लगेगा ऑन होने में। आप लोग जानते हो Poco X3, Poco X3 Pro on होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। देखिए ऑन हो चुका है और इसका पासवर्ड मुझे नहीं पता है। देखिए चार्ज भी हो रहा है और मैं फास्ट चार्जिंग भी टेस्ट आपको करा दूंगा। ये तो डीसी से है इसलिए फास्ट चार्जिंग नहीं होगा, आपको दूसरा से दिखा देता हूँ फास्ट चार्जिंग हो रहा है कि नहीं। देखिए quick charge, MI turbo charge, तो सब कुछ ओके है। और कैमरा तो भाई मैं टेस्ट नहीं कर सकता क्योंकि इसका पासवर्ड मुझे नहीं पता है। ठीक है, तो देखिए रेडी हो गया। और अगर आपको ये वीडियो जानकारी अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़रूर एक लाइक कर देना, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग का दोस्तों के साथ शेयर करना, और अगर आपको ये वीडियो जानकारी अच्छा लगा है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लेना। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।